नमस्कार, मैं Advocate Dhanwani बात करता हूँ कानून की। बचपन में सुना था दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार होता है, लेकिन जब वकालत की पढ़ाई की तब समझ में आया कि लोग गलत कहते हैं। अगर मैं आपको कहूँ कि दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार नहीं होता है तो आपको हैरानी हो जाएगी, क्योंकि आपने भी कभी न कभी ये ज़रूर सुना होगा कि दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार होता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने जा रहे हैं, क्या दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार होता है? देखिए, हम पहले भी बात कर चुके हैं, जो संपत्ति आपने अपनी निजी कमाई से खरीदी है या बनाई है वह आपके लिए सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, और ऐसी प्रॉपर्टी में आपके बेटे, बेटी, पत्नी, माँ या किसी और का कोई भी अधिकार नहीं होता है। इसी तरह अगर दादा ने अपनी निजी कमाई से कोई संपत्ति खरीदी है तो दादा के जीवन काल में किसी भी व्यक्ति की उस संपत्ति में कोई अधिकार नहीं होता है। जब किसी का कोई अधिकार नहीं होता है तो पोते का अधिकार कैसे हो सकता है? लेकिन अगर दादा बिना वसीयत किए मर जाएं तो दादा की संपत्ति दादा के उत्तराधिकारियों में उत्तराधिकार कानून के अनुसार बढ़ जाती है। मतलब कि उनके बेटे, बेटी, पत्नी और माँ चारों में दादा की संपत्ति बराबर बराबर बढ़ जाती है। ऐसी स्थिति में भी पोते को दादा की संपत्ति में कोई अधिकार नहीं होता है। लेकिन अगर दादा के जीवन काल में ही दादा के किसी बेटे की पहले मृत्यु हो चुकी है और बाद में दादा की मृत्यु होती है तो ऐसी परिस्थिति में दादा की संपत्ति मरने वाले बेटे को जो संपत्ति मिलने वाली थी उनके उत्तराधिकारियों में बढ़ जाती है, जैसा कि आप चार्ट में देख पा रहे हैं। इस चार्ट में आप देख रहे हैं कि पोते को दादा की संपत्ति मिल रही है, लेकिन ये संपत्ति पोते को इसलिए नहीं मिल रही है कि ये दादा का पोता है, बल्कि ये संपत्ति इसलिए मिल रही है कि पिता की मृत्यु पहले हो चुकी है और जो संपत्ति पिता को मिलनी थी वही संपत्ति का हिस्सा बेटे को मिल रहा है, यानी कि पोते को मिल रहा है। इसका मतलब यही है कि सीधे तौर से दादा की संपत्ति में पोते का कोई अधिकार नहीं होता है। यह बात तो हुई सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी के बारे में। अब हम बात करते हैं पैतृक संपत्ति के बारे में। दादा को अगर कोई संपत्ति अपने पूर्वजों से पीढ़ी दर पीढ़ी होते हुए मिली है तो वह पैतृक संपत्ति है। इस संपत्ति में दादा का अकेले अधिकार नहीं होता है, क्योंकि उत्तराधिकार कानून के अनुसार हिंदू परिवार में जब भी कोई बच्चा जन्म लेता है, चाहे वह बेटा हो या बेटी हो, जन्म से ही परिवार की पैतृक संपत्ति में उसका अधिकार हो जाता है। ऐसी संपत्ति को दादा अकेले किसी और को नहीं दे सकते, क्योंकि जितना अधिकार दादा को पैतृक संपत्ति में होता है उतना ही अधिकार पोते को भी होता है। इसका मतलब ये है कि परिवार की पैतृक संपत्ति में पोते का अधिकार तो होता है, लेकिन दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार नहीं होता है। एक परिस्थिति और बन सकती है कि दादा को कोई संपत्ति अपने पिता से यानी कि परदादा से वसीयत के जरिए मिली हो।
ऐसी संपत्ति परिवार के दूसरे सदस्यों के लिए तो पैतृक संपत्ति है, लेकिन दादा के लिए वह सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होती है। और सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होने के कारण दादा की इस संपत्ति में किसी का कोई अधिकार नहीं होता है। दादा चाहें तो संपत्ति पोते को दें, दादा चाहें तो संपत्ति पिता को दें, दादा चाहें तो परिवार के बाहर के सदस्यों को भी संपत्ति दे सकते हैं। कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि दादा की ऐसी संपत्ति में भी पोते का कोई अधिकार नहीं होता है। सारांश में कहूँ तो दादा की संपत्ति में डायरेक्ट पोते का कोई अधिकार नहीं होता है। पोते को संपत्ति दादा की तभी मिलती है जब दादा की मृत्यु से पहले पिता की मृत्यु हो चुकी हो, और ये संपत्ति पोते को इसलिए मिलती है कि वो पिता को मिलनी थी लेकिन पिता जीवित नहीं है। तो लोगों का ये कहना कि दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार है पूरी तरह गलत है। हाँ, ये बात सही है कि पैतृक संपत्ति में पोते को अधिकार होता है, लेकिन ये पैतृक संपत्ति केवल दादा की नहीं है बल्कि पूर्वजों से होती हुई आ रही है। अब आप समझ गए होंगे कि दादा की संपत्ति में पोते का अधिकार नहीं होता है, लोग गलत बोलते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।